Aajkicharchaa में आपका स्वागत है। और मोस्ट अवेटेड ब्लॉग जो था वो आ गया है। मोस्ट अवेटेड ब्लॉग मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि सोशल मीडिया पे इतने सारे वीडियोस इस समय अपलोड हो रहे हैं, जो पुराने वीडियोस हैं उनकी क्लिपिंग काट काट के और लोगों पता नहीं क्या क्या बना के उसको डाल रहे हैं, और उसका आज के संदर्भ में कोई मतलब भी नहीं है, फिर भी डाल रहे हैं और टाइटल थोड़े उससे अलग हैं। इसलिए ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन के लिए ये ज़रूरी था कि जनाब का ब्लॉग आए और एक्सपेक्टेड था और वो ब्लॉग आ गया। उन्होंने सारी अपडेट दी दीपिका के बारे में, बच्चे के बारे में कि बच्चा अभी जो अभी भी अभी इंक्यूबेटर में है। दीपिका जी अब जो है थोड़ी सी अब नॉर्मल हो गई हैं। वो लोग जो है अभी वहाँ जाकर उसको देख कर आते हैं, दिन में दो बार देख कर आते हैं और फैमिली में किसी ने भी देखा नहीं है। लेकिन अजीब सी बात लगती है कि फ़र्स्ट बच्चा आया है और उसको देखने के लिए कोई कोई भी नहीं गया है फैमिली का मेंबर, जबकि वहाँ पर शीशे से देखने की इजाज़त तो होती है। अगर क्यूब में है तो क्यूब में भी आप देख सकते हैं। अब कुछ सवाल। दीपिका जी को बैठे हुए दिखाया था और वो जब वो बैठे हुए दिखाया था तो वो जो हॉस्पिटल की ड्रेस होती है उसमें बैठी हुई हैं और दोनों हाथ आगे हैं, लेकिन हाथ पर अभी ऐसा कुछ उसमें उस फोटो में नज़र नहीं आ रहा था। आज जब ये वीडियो शूट हो रहा था और वीडियो दिखाया गया था, उसके अंदर वो बिल्कुल नॉर्मल कपड़ों में नॉर्मल तरीके से वो उनके साथ बैठी हुई थी और बिल्कुल नॉर्मल तरीके से बात करी थी। जिस तरह का उनका नेचर है कि एक मिनट भी वो चुप नहीं रह सकती हैं। अगर कैमरा अगर सामने तो उन्होंने कुछ ना कुछ अपनी आइदर हामी भरनी है या कुछ कहना है या ऐड ऑन करना है, वो बिल्कुल इसी तरीके से चल रहा था। ना ही हेड ढका हुआ था। यहाँ तक कि डॉक्टर्स भी कहते हैं कि डिलीवरी के बाद में सर ढकना ज़रूरी होता है या कुछ कपड़ा लपेटना ज़रूरी होता है। हाथ पर सिर्फ एक टेप था, ना ही कोई कैंडला था ना कुछ था। जो टेप होता है वो बेसिकली जो भी पेशेंट्स होते हैं उनका नाम उसके ऊपर डाल दिया जाता है। ऑपरेशन थिएटर में भी उनसे पूछा जा रहा था कि बताओ तुम्हारी फीलिंग क्या है, और वो गट फीलिंग के हिसाब से अपना बॉय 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 चिल्ला रही थी। तो बेसिकली सब चीज़ें पहले से पता थी वहाँ पर। वो बड़े हंस के कहती हैं कि वो तो मैंने तो डिलीवरी को बड़ा एंजॉय किया और हल्ला मचाया, पूरा शोर मचाया। डॉक्टर्स कहते हैं कि दीपिका बड़ी स्ट्रांग हैं। ये जानकर बहुत अच्छा लगा कि हॉस्पिटल में भी वो सुपर वुमेन हैं। बाकी लोग तो अपनी बीमारी, दुख, तकलीफ़ और इस सब में होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो केस बिल्कुल उल्टा है। इसके बाद अचानक ही जो है शोएब को ख्याल आ जाता है कि उनको जो है दीपिका के साथ होना चाहिए इस मोमेंट में और लंबा टाइम उनके साथ बिताना चाहिए। और जिसका जिक्र वो ये करते हैं कि वो अपने यूनिट से भी कह चुके हैं कि वो अब आगे डिसकंटिन्यू करना चाहते हैं एटलीस्ट जो है दो महीने के लिए, जुलाई के बाद में वो ज्वाइन करना चाहते हैं। यस, कॉन्ट्रैक्ट होता है, जो कॉन्ट्रैक्ट उनका ये कहते हैं कि जुलाई में ख़त्म होने वाला है, लेकिन आप जो उस कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू नहीं करना चाहते। नाम सेलेक्ट कर लिया गया है लेकिन वो रिवेल नहीं किया गया है, इसलिए अभी उसको छोटू छोटू कह के बुला रहे हैं। अब दीपिका जी बात कर रही हैं कि वो बच्चा जो है जब वो सोएगा, कैसे सोएगा, क्या करेगा, किस तरह से रोएगा, यानी कि चाइल्ड एक्टिविटी के बारे में अब इमेजिन किया जा रहा है। जबकि इससे पहले ना तो शोएब ना ही दीपिका जी कभी कोई इस तरह की बात करते थे, ना इवन देन घर में भी कोई बात नहीं करता था कि बच्चा आएगा तो किस किस तरह की एक्टिविटी होगी, क्या घर के अंदर क्या क्या चेंजेस आएंगे। और हाँ, ऐसा हो सकता है कि कुछ एक्टिविटी चल रही हो, साहब का कैमरा ऑन ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। एक व्यूवर ने ये क्वेश्चन भी किया था मेरे से कि अगर पेन होगा तो क्या वो कैमरा लेने जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि जब वो उसको लेकर चले थे दीपिका जी को हॉस्पिटल के लिए, तो तभी से कैमरा ऑन था, तब भी पेन हुआ होगा, ये सब हुआ होगा। जबकि ये बोला जा रहा है कि रास्ते में भी वो बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसती जा रही हैं और जाके ये कह रही हैं कि भी कल तो मेरा फ़ोटो शूट है, मैंने तो कपड़े so so called God collection से मंगवा लिए हैं। जबकि पहले इन कपड़ों के बारे में ये कहा जाता है कि बेबी शावर नहीं कर सकते हैं, बट फ़ोटो शूट के लिए वो सब कपड़े मंगवा लिए और पूरा हंसी और रास्ते में ये सब हुआ है पेन की हालत में। अब आप देखिएगा कि किस तरह से कैमरा वहाँ पे भी सब ऑन रहेगा और हॉस्पिटल की एक्टिविटी और ये सब चीज़ें भी आपको जल्दी ही देखने को मिलेंगी। तो इसका मतलब कैमरा कभी ऑफ नहीं होता है। इस पूरे पॉडकास्ट में कही गई बातें हैं वो एक बार फिर दोबारा साबित करते हैं कि जो पहले सब लोग शक जाहिर कर रहे हैं वो वैसा ही है। कैमरा पर प्यार इतना है कि एक हफ्ता भी नहीं गुजरा दीपिका जी का और वो कैमरे के सामने और सारी बात ज़ोर ज़ोर से हंस हंस के बिल्कुल नॉर्मल तरीके से सारी चीज़ें बता रही हैं। चलिए लोग डिसाइड करेंगे कि एक्चुअल क्या है और क्या चल रहा है। तो आज के पॉडकास्ट में बस इतना ही। पॉडकास्ट पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और subscribe कीजिए। खुशियाँ बांटिए और खुश रहिए और रिश्तों की कदर कीजिए और उनकी इज्जत कीजिए, यही जीवन की कुंजी है। पॉडकास्ट सुनने के लिए, देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू।